नमस्कार, आप देख रहे हैं भारत न्यूज़ टीवी खबरों की पड़ताल। आपके साथ मैं हूं।
कुशीनगर जिले के विकासखंड खड्डा के अंतर्गत नारायणी धाम कुंभ स्थल पनियहवा घाट पर लोग उपस्थित होकर मकर संक्रांति के पावन पर्व पर गंगा में हुए सूर्यदेव को अर्घ्य दिया। गंगा जी के तट पर लोगों ने अपनी सुख समृद्धि प्राप्ति हेतु पूजा अर्चना भी की। बालयोगी श्रीकांत शरण जी से मकर संक्रांति गंगा जी के तट पर उपस्थित श्री त्यागी जी महाराज श्री बाल योगी श्रीकांत शरण जी से मकर संक्रांति के पावन पर्व पर गंगा स्नान करने के महत्व के विषय में पूछे जाने पर स्वामी जी ने बताया, मकर संक्रांति खगोल शास्त्र और भौगोलिक शास्त्र के अनुसार पूरे विश्व में बारह रेखाएं होती हैं जो आप लोग खगोल के अनुसार जानते हैं, जिसमें मकर रेखा भारत के बीचों बीच में मकर रेखा भारत के बीचों बीच गुजरात से गंगा सागर होते हुए क्रश करती है। भगवान सूर्यदेव अपनी गति के अनुसार आज मकर रेखा पर पहुंचने पर मकर संक्रांति कहते हैं। भगवान सूर्य से सृष्टि चक्र का संतुलन चलता है। सूर्य का प्रकाश मकर रेखा से होकर गुजरने से विशेष रूप से भारत के प्रकृति संतुलन में काफी सहायक है। सूर्यदेव को मकर रेखा से गुजरने के कारण आज ही के दिन मकर संक्रांति का पावन पर्व मनाया जाता है। मकर संक्रांति के पावन पर्व पर गंगा स्नान करने से आरोग्य ऐश्वर्य की प्राप्ति होती है। मकर संक्रांति का पावन पर्व आरोग्यता का संदेश देता है। मकर संक्रांत आरोग्यवर्धक है, इसलिए सनातन संस्कृत में इसको पर्व के रूप में मनाया जाता है। इसके साथ ही साथ आपको बताते चलें, ग्राम सभा चेतहा में स्थित माननीय श्री परम पूज्य चौरा बाबा जी के स्थान पर ग्राम सभा के कुछ लोगों ने खीचड़ चढ़ाया और बाबा जी से आशीर्वाद प्राप्त किया। कुशीनगर से दिलीप कुमार मिश्रा की रिपोर्ट।
जाओ ठीक है मैं आया हूँ गंगा जी का स्नान करने। सुबह आज मकर संक्रांति के अवसर पर। आज जो है महान आत्मा जो हृदय से भगवान को भजन करता है, गंगा जी का स्मरण करता है, वो जो है अपने कल्प कल्पांतर और जुग जुगांतर का पुण्य इकट्ठा होता है तो गंगा जी में स्नान करता है। वही आज मैं अपने जीवन को धन्य करने आया हूँ।
जी महाराज जी हम आपका शुभ नाम जानना चाहेंगे और आपका जो है किस कुटी के किस जगह के महंत है दो शब्द।
जी जय श्री सीताराम जी जय श्री नारायणी धाम। आज हम लोग जहाँ इस समय वर्तमान में खड़े हैं यह पनियहवा घाट नारायणी धाम सामाजिक कुंभ स्थल है। इसी नारायणी धाम सामाजिक कुंभ स्थल के महंत हैं श्री त्यागी जी के नाम से क्षेत्र में परिचित हैं।
आप इस नारायणी गंगा माता का बहुत बड़ा महत्व है, जिसमें तो शास्त्र आज सब में वर्णन हुए ही हैं। आज जो मकर संक्रांति का अवसर है, इस मकर संक्रांति का अवसर पर इतना बड़ा पुण्यशालिनी इसको माना जाता है मकर संक्रांति का अवसर, जैसे आध्यात्मिक दृष्टिकोण से भी और वैज्ञानिक दृष्टिकोण से भी। आध्यात्मिक दृष्टिकोण से तो इसका बहुत बड़ा महत्व है और वैज्ञानिक दृष्टिकोण से भी खगोल शास्त्र के अनुसार भगवान सूर्य आज मकर रेखा पर, मकर राशि पर प्रवेश करते हैं। मकर रेखा जो भारत के बीचों बीच होकर के गुजरती है और उस रेखा पर भगवान सूरज जब प्रवेश करते हैं तो उनका प्रकाश भारतवर्ष के लिए आरोग्यवर्धक, स्वास्थ्यवर्धक और सब प्रकार से सुखदायी ही होता है।
जी महाराज जी, एक क्या बता रहे थे कि आप जो है शास्त्र के अनुसार आज गंगा जी में स्नान करने से क्या पुण्य फल की प्राप्ति होती है?
जी। जी जी।
दो शब्द।
शास्त्र के अनुसार आज गंगा जी में स्नान करने पर स्नान पर्व और दान, स्नान दान का इतना बड़ा महत्व है कि जो अच्छा फल देने वाला है, जो सब प्रकार से इतना महान पुण्यदायी कि जो कहा गया है कि छः महीने तक, साल भर तक हम जो भी जाने अनजाने में जो कुछ भी भूल चूक हो जाते हैं और ऐसे जैसे जीव जंतु चलने फिरने पर जो कहीं जीव जंतु उसके गाड़ी से पैर से चला जाते हों, इन सब आदि पातकों दोषों से मुक्त होकर के वह प्राणी वह स्वर्ग की प्राप्ति करता है। इसलिए यह मकर संक्रांति का पर्व बहुत बड़ा पर्व, इसे साधु संत भी मनाते हैं, अध्यात्म दृष्टिकोण वाले भी।
जी जय।
जय श्री सीताराम जी, जय श्री नारायणी धाम, सामाजिक कुंभस्थल नारायणी माता की जय।
जय।
हमें उम्मीद है कि आपको ये हमारा वीडियो जरूर पसंद आया होगा। ऐसी अन्य वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और हाँ, हमारी खबरों को शेयर करना ना भूलें। आप आने वाले नोटिफिकेशन के लिए हमारे बेल आइकन को जरूर दबाएं।